हमारे साथ गुजरात Congress के प्रदेश अध्यक्ष जगदीश ठाकोर साहब हैं। सर, चौंकाने वाले नतीजे तो कम से कम गुजरात में नहीं आए।
नहीं, बिल्कुल नहीं आएंगे चौंकाने वाले। और गुजरात की लोगों के साथ Congress बिल्कुल संपर्क में रही है। लगातार जो भी इश्यू गुजरात में बनते थे, जहां जहां सरकार विफल रहती थी, वो सभी मुद्दे पब्लिक के उठा के Congress ने बड़ी ताकत से चुनाव भी लड़ा है, अपने ऑपोजिशन का रोल भी अदा किया है और मैं मानता हूं कि रिजल्ट सही होंगे।
सर, रिजल्ट तो काफ़ी दूर दिख रहे हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी ने लगता है कि आपका नुकसान किया और सीटें आ सकती थी।
यह पहले से ही हम बोल रहे हैं कि आम आदमी पार्टी और ओवैसी जो है वो Congress के वोट काटने के लिए लाई हुई पार्टियां हैं और उसका जो भी असर होगा वो थोड़ा बहुत रहेगा और वो हमें नुकसान करने के लिए ही आए हैं तो नुकसान थोड़ा बहुत होगा।
bjp से रिकॉर्ड तोड़ सीटों से जीत रही है गुजरात में।
नहीं, अभी तो एक दो राउंड पूरे हो रहे हैं, पूरे बारह बजे के आसपास मैं मानता हूँ वहाँ तक पिक्चर क्लियर होगा। पर हम ये बोलते हैं कि Congress ने जिस तरह से पब्लिक के साथ रही, हमारा कैंपिंग ठीक रहा, हमारे कैंडिडेट वगैरह ने पूरे चुनाव को ठीक तरह से उठाया और Congress पार्टी पूरी ताकत से छः आठ महीने से पूरा हमारी एआईसीसी की टीम, हमारी गुजरात की टीम, हमारे संगठन की टीम ताकत से चुनाव हम लोग लड़े।
लग रहा है सर कि 2024 में इस नतीजे का असर होगा। लोकसभा में 26 की 26 सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास है। अब आगे का रास्ता कैसे होता है, 24 को लेकर के कैसे तैयार हुई होगी, क्योंकि अगले साल राज्यों में चुनाव भी है।
आज ही हमारे जो रिजल्ट आ जाएंगे, आज शाम को ही हम बैठेंगे और 24 की तैयारी भी आज शाम से ही हम चालू कर देंगे।
शुक्रिया। तो जगदीश ठाकोर हैं और बता रहे हैं कि 2024 का इस चुनावी नतीजे से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बीते 6 से 8 महीने से लगातार Congress अपनी भूमिका बखूबी निभा रहा है और आने वाले वक्त में भी अपनी भूमिका निभाएगा। जीत और हार पर मंथन की प्रक्रिया सतत जारी रहेगी। कैमरामैन अखिलेश सिंह के साथ ऋषिकेश कुमार, News24, अहमदाबाद।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.